हेलो एवरीवन, JHARKHAND LIVE के यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का यहाँ पर स्वागत है। तो हम यहाँ पर बात करने वाले हैं Jharkhand State AIDS Control Society द्वारा जो है वो यहाँ पर Counsellor और लैब टेक्नीशियन के पोस्ट पर सदर अस्पताल जो यहाँ पर रा, रांची में है वहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है। तो अगर आप JHARKHAND LIVE चैनल में अगर नए हैं सबसे पहले चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लीजिए ताकि आगे का जो भी अपडेट्स होगा तो आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। हम यहाँ पर JHARKHAND से जुड़े हुए जो भी लेटेस्ट अपडेट्स होते हैं वो हम यहाँ पर लेकर आते हैं, तो कृपया चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए। और चलिए देखते हैं किस नोटिफिकेशन में जो है वो क्या प्रोसेस, क्या प्रक्रिया रहने वाली है, कितनी सीटें यहाँ पर दी गई हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं 3/7/2019 को 3 जुलाई को जो है यहाँ पर Jharkhand State AIDS Control Society द्वारा जो है वो नोटिफिकेशन जारी किया गया है, ठीक है। और यहाँ पर किस किस पोस्ट के लिए है वो हम लोग यहाँ देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर लैब टेक्नीशियन के लिए है, ठीक है। और ये नंबर ऑफ वैकेंसी जो है वो 8 है और रेमुनरेशन जो है मतलब सैलरी जो है आपको 13,000 रुपये दिया जाएगा। एसटी के लिए 5 सीटें हैं, एससी के लिए 2 सीटें हैं और ईडब्ल्यूएस के लिए जो यहाँ पर इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए 1 सीट यहाँ पर रखा गया है। Counsellor के लिए ब्लड बैंक के लिए है, ठीक है, सब ब्लड बैंक के लिए है। लैब टेक्नीशियन भी ब्लड बैंक के लिए है। Counsellor यहाँ ब्लड बैंक के लिए 3 पोस्ट है और सैलरी जो है वो 13,000 रुपये रखा गया है। जनरल के लिए 2 और एससी के लिए 1 सीट रखा गया है। लैब टेक्नीशियन की बात करें आईसीटीसी की तो कुल पोस्ट जो है वो 61 है यहाँ पर और 13,000 यहाँ पर सीटें रखा गया है। जनरल के लिए 20 सीटें हैं, एसटी के लिए 24 सीटें हैं, एससी के लिए 6 सीटें हैं, बीसी टू के लिए 1 सीटें हैं और इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए 10 सीटें यहाँ पर रखी गई हैं, ठीक है। वहीं Counsellor आईसीटीसी की बात करें तो यहाँ पर इसमें सड़सठ पोस्ट जारी किया गया है और 13,000 रुपये आपका यहाँ पर सैलरी है। जनरल के लिए 21 है, एसटी के लिए 24 है, एसटी के लिए 8 है, बीसी टू के लिए 3 है, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए 11 सीट रखा गया है। Counsellor एसटीआई के लिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो कुल 15 सीटें हैं और सैलरी जो है वो 13,000 रुपये आपको दी जाएगी। जनरल के लिए 6 सीट है, एसटी के लिए 3 सीटें हैं, एससी के लिए 2 सीटें हैं, बीसी वन के लिए 2 सीटें हैं, बीसी टू के लिए 1 सीटें हैं और इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए 2 सीटें यहाँ पर जारी किया गया है। वैकेंट जो है वो सीट है यहाँ पर। आप इसके डिटेल्स जो है वो इस ऑफिशियल वेबसाइट पर भी जाकर विजिट कर सकते हैं, ठीक है। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। और ये जो है वो पूरी कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे यहाँ आपका रिक्रूटमेंट किया जा रहा है 1 साल के लिए आपका यहाँ पर, ठीक है। तो यार ये जो है वो सब सभी जो पोस्ट हैं वो डिस्ट्रिक्ट लेवल के यहाँ पर ये पोस्ट है, ठीक है। The remuneration और यहाँ पर जो है वो वो आपका इस जो पेड है अंडर द नैको का नॉर्मलाइजेशन है उसके थ्रू जो है वो पेमेंट आपका किया जाएगा यहाँ पर, ठीक है। और जो जो यहाँ पर जो सक्सेसफुल कैंडिडेट होंगे वहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट में एग्रीमेंट करेंगे।
ठीक है। तो यहाँ पर एक्सटेंशन होगा या नहीं होगा बाद में, ये आपका फिर वहाँ पर आ, काम देखा जाएगा कि आप काम सही किए हैं तो आपका टर्म जो है वो बढ़ाया जा सकता है। मैक्सिमम एज ऑल कैटेगरीज के लिए यहाँ पर बासठ साल रखा गया है, ठीक है। जो no T A D A will be admissible to appear for written exams interview यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए, the selected candidates will be completely on the basis of requisite qualification. Qualification जो मांगा गया है उसी के अनुसार जो है वो यहाँ पर भर्ती किया जाएगा। The project director Jharkhand State AIDS Control Society Ranchi reserves the right to cancel, postpone the recruitment wholly or partially if so required. अगर ज़रूरत पड़ा तो वो कैंसिल भी कर सकते हैं इस नियुक्ति को, ठीक है। और यहाँ पर देखिए कि जो सारे जो है वो यहाँ पर रजिस्टर्ड पोस्ट ऑफिस के थ्रू जो है वो आपको भेजना है। और वो कहाँ भेजना है, the project director Jharkhand State AIDS Control Society department of health and family welfare government Jharkhand Sadar hospital campus Purulia road Ranchi, इस पते पर जो है वो आपको आवेदन भरकर भेजना है, ठीक है, सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ। और लास्ट डेट जो है वो देख लीजिए चौबीस सात दो हज़ार उन्नीस है शाम के पाँच बजे तक, ठीक है। उसके बाद जो है वो आवेदन जो है वो नहीं आपका एक्सेप्ट किया जाएगा वहाँ पर। और the envelope containing the application should be superscribed as application for the post of, तो जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं इन्वेलप के ऊपर आप वहाँ पर मेंशन कर दीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पर जो आपके डेट के लास्ट डेट के बाद अगर आपका वहाँ पर पहुँचता है फॉर्म तो वह यहाँ पर आपका कैंसिल कर दिया जाएगा। All disputes will be subject to jurisdiction of honourable high court Jharkhand. कुछ भी अगर इसमें अगर आपका मामला कुछ गड़बड़ होता है तो वो हाई कोर्ट जो है वो फैसला दे सकती है। एप्लीकेशन फ़ी जो है वो यहाँ देख लीजिए पाँच सौ रुपये यहाँ पर रखा गया है। और बैंक ड्राफ्ट बनाना है आप in the favour of Jharkhand State AIDS Control Society. Payable जो होगा वो आपका यहाँ पर रांची होगा, ठीक है। अगर आप एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको अलग अलग फॉर्म जो है वो भरना होगा और अलग अलग फ़ी भी है वो जमा करना होगा। तो इस तरह से आपका यहाँ पर फॉर्म रहेगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। ये आपको सारा चीज़ डिटेल से भर लेना है आपको यहाँ पर, और इस आपको यहाँ पर भर कर आपको सेंड कर देना है, ठीक है। और यहाँ पर डिक्लेरेशन लिखना है आपको, डिक्लेरेशन में आपको यही चीज़ लिखना है आपको, ठीक है, जो यहाँ पर लिखा हुआ है, और साइन करना है आपको यहाँ पर, ठीक है। आपका साइन ये लिखा हुआ है, आपको यहाँ पर सिर्फ साइन करना है यहाँ पर, ठीक है। डेट और प्लेस में यहाँ पर लिखा है। और उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए क्वालिफिकेशन कुछ दिया गया है यहाँ पर, ठीक है, किसके लिए यहाँ पर कुछ क्या का यहाँ पर जो है वो ब्लड मेंटेनेंस के लिए कितना क्या होना चाहिए, ट्रेनिंग जो है वो क्या रहने वाली है, ठीक है, रिपोर्टिंग है, ये सब सारी चीज़ें इसमें यहाँ पर दी हुई हैं, ठीक है। तो उम्मीद है कि आपको इसमें सारी जानकारी मिल गई होगी। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए। नीचे कुछ डाउट रहता है अगर आपको तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए, या फिर हमारे Telegram group में भी ज्वाइन कर सकते हैं।